Hello students, स्वागत है आप सभी का I T study team पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं computer fundamental DC and PGDC के important question. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे आप पीजीडीसीए भी कर लें ऐड, यहाँ पे डीसी लिख रहा है, डीसी एंड पीजीडीसीए दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। unit 1 से 5 तक के हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। वैसे मैंने इसके बहुत सारे क्वेश्चंस बताए हैं ऑलरेडी, बहुत सारी वीडियो आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगी। I T study team की प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, आप वहाँ पर भी चेक कर सकते हैं। पर बहुत सारे बच्चे थे जिन्हें जिनने बोला मैम हमने बहुत सारे क्वेश्चन तो कर लिए हैं, पर आप यूनिट वाइज लाइए, एक यूनिट में से कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि हमें करना चाहिए। और इसके बाद हम कुछ मैं आपको पूरे computer fundamental के 15 से 20 क्वेश्चन भी बताने वाली हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ से पूरे क्वेश्चन जिनको आपको एक बार रीडिंग मार कर जाना है, मतलब पढ़कर जाना है, एक बार रीड करना है नहीं, क्योंकि इनमें से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर कर दें आप लोग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं आप बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहले मैं आपको यूनिट वाइज बताऊंगी, हर एक यूनिट में से 3 से 4 क्वेश्चन। इसके बाद हम पूरा computer fundamental, computer fundamental में से देखेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको एक बार पढ़कर जाना है, अगर आपने याद भी नहीं किए तो आप एक बार इन्हें पढ़ जरूर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला है आपका क्वेश्चन डीसी एंड पीजीडीसी दोनों के लिए है। पहला क्वेश्चन है आपका unit 1 का, कंप्यूटर से आप क्या समझते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कंप्यूटर से आप क्या समझते हैं, कंप्यूटर की विशेषताएं और कंप्यूटर के टाइप्स, मतलब कंप्यूटर के प्रकार। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इन्हें करना है। तो पहला है आपका क्वेश्चन है कंप्यूटर से आप क्या समझते हैं। तो कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होती है जिसमें जो कि किसी भी निर्देश को एक लिस्ट के अकॉर्डिंग, अ, मैनिप्लांट करती है। मतलब कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, आप इस प्रकार लिख सकते हैं, जो कि मैं बोल रही हूँ वो भी आप ध्यान से सुने। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि किसी भी निर्देश को एक लिस्ट के अकॉर्डिंग, अ, मैनिप्लांट करने में यूज की जाती है, डाटा को मैनिप्लांट करने में यूज की जाती है। इस प्रकार से आपका ये क्वेश्चन लिख सकते हैं आप और अपने अकॉर्डिंग भी और इसमें ऐड कर सकते हैं। इसकी विशेषताओं में हम देखेंगे, मतलब कंप्यूटर की क्या-क्या विशेषताएं हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं, जैसे कि इसके लाभ क्या-क्या हैं। तो इसमें हम बता सकते हैं कंप्यूटर स्पीड में काम करता है, मतलब तेजी से काम करता है। इसके बाद हो सकता है स्वचालकता, स्वचालन मतलब ऑटोमेट, ऑटोमेशन, मतलब स्वयं ही चलता है वो, ऐसे अपन अपन उसमें कुछ बटन का इस्तेमाल करके वो ऑटोमेटिक चलता है कुछ चीज़ें। इसके बाद हो जाएगा एक्यूरेसी, मतलब शुद्धता, कंप्यूटर में गलती होने की चांस बहुत कम होते हैं। इसके बाद आपका अगला हो जाएगा जो कि है सार्वभौमिकता, इसमें हो जाएगा सार्वभौमिकता, ऐसे अधिक समय के लिए स्टोर रखने की क्षमता, स्टोरेज कैपेसिटी भी उसकी होती है। इसके बाद हो जाएगा कर्मठता या विश्वसनीयता, मतलब अपन इस पर विश्वास भी कर सकते हैं। इसके बाद आपका ये विशेषताओं में आ जाएगा, मैंने आपको बता दिया, आप एक बार और सुने। तेजी, स्वचालन, स्वचालन, शुद्धता, सार्वभौमिकता, अधिक, अधिक समय के लिए स्टोर करने की क्षमता, मतलब इसे हम बोल सकते हैं हाई स्टोरेज कैपेसिटी या कर्म। इसके बाद हम अगला क्वेश्चन देखेंगे।
इसकी जो विशेषता हो जाती है। इसके बाद हम अगला क्वेश्चन देखेंगे जो कि है कंप्यूटर का ब्लॉक चित्र बनाते हुए विस्तार पूर्वक समझाइए। इस प्रकार भी आपको एक क्वेश्चन आता है जिसमें आपको कंप्यूटर का डायग्राम बनाकर उसको पूरा विस्तार पूर्वक समझाना है, क्या क्या कंप्यूटर में क्या क्या होता है, जैसे कि कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर, सीपीयू, इस प्रकार से आपको उसका पूरा डायग्राम बनाना पड़ेगा और उसको विस्तार पूर्वक समझाना पड़ेगा। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आता है जो कि है मेमोरी से आप क्या समझते हैं, प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी में अंतर स्पष्ट कीजिए। इस प्रकार से क्वेश्चन आता है। मेमोरी या हम कह सकते हैं स्टोरेज कैपेसिटी, स्टोरेज या मेमोरी से आप क्या समझते हैं, इस दो प्रकार की होती है, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी। तो चलिए इस क्वेश्चन को भी हम एक्सप्लेन करते हैं। मैं आपको एक क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से समझाऊंगी, आप मेरे शब्दों पर भी गौर फरमाइएगा क्योंकि इसमें मैं आपको एक एक शब्द बताऊंगी ताकि आपको पेपर में भी अगर आप क्वेश्चन लिखें तो आपको याद आ सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मेमोरी से आप क्या समझते हैं, इसमें हो जाएगा स्टोरेज डिवाइस या मेमोरी। एक ऐसी डिवाइस होती है जो कंप्यूटर में डाटा को स्टोर करती है, मतलब स्टोरेज कैपेसिटी जिसमें हम मेमोरी में हम डाटा स्टोर करके रखते हैं। इसमें दो पर दो टाइप हो जाएंगे, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी में हमें रैम, रोम आ जाएगा, इसके बाद सेकेंडरी में F D D, H D D इस प्रकार के आ जाएंगे। इनके अंदर आपको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, वो तो प्राइमरी और सेकेंडरी मेमोरी ही पूछी जाती हैं। तो आप इन्हें अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं कि प्राइमरी मेमोरी मेन मेमोरी होती है जिसमें कंप्यूटर का मेन पार्ट होता है, मतलब इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। और सेकेंडरी में सेकेंडरी चीज़ें आ जाएंगी। तो ये यूनिट एक की हमारी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, चार क्वेश्चन है जो कि मैंने आपको अच्छे से क्वेश्चन समझाए हैं, आप इन्हें अच्छे से एक बार पढ़ लें ताकि आप लिख सकें। इसके बाद आपका यूनिट दो आता है जो कि है इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसा कि मैंने आपको ये क्वेश्चन बताए हैं। इसमें आपका हो जाएगा कंप्यूटर की जनरेशन, हाँ जी क्वेश्चन लगा है, सॉरी सेकंड क्वेश्चन लगा है यूनिट फर्स्ट का, कंप्यूटर की जनरेशन को विस्तारपूर्वक समझाइए। कंप्यूटर की पांच पांच पीढ़ियाँ हैं, पीढ़ियाँ कह सकते हैं हम, जनरेशन या पीढ़ियाँ, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ फिफ्थ, इस प्रकार की जनरेशन है। इनके आपको सन याद कर लेना। फर्स्ट जनरेशन हो जाएगा आपका, जिसकी आपको इनकी सन आपको याद करना है ताकि इन्हें आप एक्सप्लेन कर सकें फर्स्ट पीढ़ी कब से कब तक थी, सेकंड कब से कब तक थी। तो चलिए देखते हैं। तो आपकी फर्स्ट जनरेशन हो जाएगी उन्नीस सौ छियालीस से स्टार्ट होगी, सेकंड जनरेशन उन्नीस सौ छप्पन से, थर्ड जनरेशन उन्नीस सौ चौंसठ से और फोर्थ जनरेशन उन्नीस सौ बहत्तर से और फिफ्थ जनरेशन हो जाएगी आपकी उन्नीस सौ पिचासी से। इस प्रकार आप इनकी डेट भी याद रख लें और आपको ये लिखना, वहाँ पे लिख कर आना है। फर्स्ट जनरेशन में क्या कहता है, डायग्राम सहित आप अगर करते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा, आपको नंबर भी अच्छे मिलेंगे। तो चलिए सेकेंड यूनिट सेकेंड देख लेते हैं जिसमें हम इनपुट और आउटपुट डिवाइस देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनपुट इनपुट और आउटपुट डिवाइस से आपका एक क्वेश्चन को तो आपको हंड्रेड परसेंट पेपर में देखने को मिल जाएगा।
तो दोस्तों इनपुट डिवाइस में आ जाएगा आपका जैसे टाइपिंग, पॉइंटिंग, स्कैनिंग और ऑडियो, ऑडियो, इस प्रकार से आपके क्वेश्चन आ जाएंगे। टाइपिंग में फिर अंदर हो जाए, बहुत बड़ा होता है इनपुट डिवाइस, इनके अंदर टाइप्स होते हैं, जैसा कि आपने देखा इनपुट डिवाइस के हमने टाइप देखे, टाइपिंग, पॉइंटिंग, स्कैनिंग, ऑडियो। इसके बाद टाइपिंग में आ जाएगा कीबोर्ड, टर्मिनल, और इसके बाद पॉइंटिंग में आ जाएगा mouse, tray-, track ball, joystick, touch screen, light pen, इस प्रकार बहुत सारा हो जाएगा। स्कैनर में आ जाएगा O M R, B C R, image scanner, इस प्रकार ऑडियो में भी हम आ जाएगा डिजिटल कैमरा आ जाएगा, माइक्रोफोन आ जाएगा, वॉइस आ जाएगा। इस प्रकार से अंदर बहुत सारा है, पर आपको बहुत सारा नहीं पढ़ना, आपको इनपुट डिवाइस पढ़ना है। उसमें आप इनपुट डिवाइस की जो पहले पॉइंट कर लें, टाइपिंग, पॉइंटिंग, स्कैनिंग, मतलब उसमें आपको लिख कर नहीं देंगे, उसमें बोलेंगे इनपुट डिवाइस को समझाइए, तो आप अपने अकॉर्डिंग उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। इसके बाद आ जाएगा आउटपुट डिवाइस, उसमें भी बहुत सारे आपको टाइप देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद आता है आपका आउट, आउटपुट डिवाइस, जिसमें भी आपको बहुत सारा मिल जाएगा, monitor, printer, speaker, projector, plotter, इस प्रकार से बहुत सारे इसकी टाइप आपको देखने को मिलेंगी। पर आपको इस, इसी प्रकार से क्वेश्चन आएगा कि इनपुट डिवाइस को समझाइए, उसमें से आपको जो भी इनके अंदर के टाइप याद हैं वो आप अच्छे से एक्सप्लेन कर दें। इसके बाद आपका एक टाइप ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों कि निम्न पर टिप्पणी दीजिए, आपसे तीन से चार से पाँच पॉइंट भी दे देते हैं और ज़्यादा भी आ जाते हैं, सात से आठ पॉइंट भी आपको दे सकते हैं कि निम्न पर टिप्पणी दीजिए। उसमें से आपको सात से आठ टॉपिक वो कवर कर लेंगे, मतलब सात से आठ प्रश्न आपसे एक क्वेश्चन में पूछे जाएंगे, जो कि आपका सोलह नंबर का रहेगा। पहला है आपका स्कैनर, जो कि स्कैनर क्या होता है, प्रिंटर क्या होता है और टच स्क्रीन क्या होता है। इस प्रकार ओ एम आर पूछ सकते हैं और ओ, ओ सी आर, ओ वी आर, इस प्रकार से क्वेश्चन होते हैं ना, पूरे आपसे यहाँ पे पूछे जा सकते हैं। इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन आता है जो कि है प्रिंटर से ही संबंधित है, पर ये पूछा जाता है हर बार, मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में दो से तीन बार देखा ऐसे, तो आप इसे मैंने अगर, अ, अलग से लिख दिया। प्रिंटर के अंदर आता है आता है वैसे जी लेज़र प्रिंटर और इंकजेट प्रिंटर को समझाइए, निम्न पर टिप्पणी दीजिए, इस प्रकार से क्वेश्चन आता है। आप इसे भी अच्छे से पढ़ लें, लेज़र प्रिंटर क्या होता है और इंकजेट प्रिंटर क्या होता है, यानी आप एक बार अच्छे से मतलब रटे ना, एक बार अच्छे से समझ के पढ़ लें तो आपको बहुत सारा याद हो जाएगा। तो चलिए अगला देखते हैं, यूनिट थर्ड है आपका। यूनिट थर्ड में कुछ क्वेश्चन हैं, चार क्वेश्चन मैं आपको बताने वाली हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो चलिए देखते हैं। और दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर कर दें आप, मैं आपको एक एक क्वेश्चन एक्सप्लेन कर रही हूँ ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ आपको पढ़ना क्या है। चलिए देखते हैं, पहला क्वेश्चन है नंबर सिस्टम से आप क्या समझते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नंबर सिस्टम से आता है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन रहेगा जो कि सॉफ्टवेयर से आप क्या समझते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को समझाइए। इस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं, सॉफ्टवेयर क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को आपको बताना है। इसके बाद आ जाता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या है, ये कितने प्रकार की होती है, मतलब जो हम कंप्यूटर में यूज करते हैं लैंग्वेज आपको बताना है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या होती है और ये कितने प्रकार की होती है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आता है जो कि है विभिन्न प्रकार के ट्रांसलेटर को समझाइए। हम कुछ भी चीज़ ट्रांसलेट करते हैं तो उसको आपको बताना है, विभिन्न प्रकार के ट्रांसलेटर को आपको समझाना है। इसके बाद आपका यूनिट चार आती है जो कि है, इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, जो कि पहला क्वेश्चन है आपका टोपोलॉजी क्या है। यूनिट थर्ड में आपसे नेट वो नंबर सिस्टम आपसे पूछा जाएगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और यहाँ पे सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर से क्वेश्चन भी आ जाता है यूनिट थर्ड में। इसके बाद यूनिट फोर्थ में आपका टोपोलॉजी से संबंधित आपको बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे। तो पहला है टोपोलॉजी क्या है, कितनी प्रकार की होती है, वर्णन कीजिए। तो आपको टोपोलॉजी ब-, बताना है क्या होता है, आपको उसकी डेफिनेशन पहले लिखनी है, पाँच से छः लाइन में आपको उसको समझाना है। इसके बाद आप टाइप लिखें, आप लिखने का भी एक तरीका होता है, उस प्रकार आप लिखेंगे तो आपको नंबर भी अच्छे से मिलेंगे। तो टोपोलॉजी क्या होता है, तो दोस्तों टोपोलॉजी नेटवर्क की एक इमेज होती है या लेआउट हम कह सकते हैं, जिसमें हम कनेक्शन को कम्युनिकेट करते हैं, एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन स्थापित करते हैं, उसे हम नेटवर्क की टोपोलॉजी या नेटवर्क टोपोलॉजी कहते हैं। तो इसकी टाइप प्रकार पांच प्रकार की होती है। रिंग टोपोलॉजी, जिसके आपको एडवांटेज डिसएडवांटेज पढ़ना है। रिंग टोपोलॉजी होती है जिसमें कंप्यूटर को कन-, कनेक्शन किया जाता है। इसके बाद आ जाता है आपका बस टोपोलॉजी, इसके बाद आता है स्टार टोपोलॉजी, ट्री टोपोलॉजी और आ-, आपका लास्ट आता है मास टोपोलॉजी। इस प्रकार से आपके, उम, क्वेश्चन होते हैं मैश और ट्री टोपोलॉजी। इस प्रकार के डायग्राम भी होते हैं इनके, मतलब पूरे आपसे नहीं पूछेंगे, आपसे दे दिया जाएगा टोपोलॉजी क्या होता है या ट्री और बस टोपोलॉजी समझाइए। एक आपसे दो पूछे जाते हैं क्योंकि बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन होते हैं। आपको मैश पूछा गया है, मैश टोपोलॉजी क्या होता है, तो आपको उसको समझाना पड़ेगा कि मैश टोपोलॉजी एक नेटवर्क टोपोलॉजी है जिसमें डिवाइस होती है, फिर उसमें कनेक्शन किया जाता है, किस प्रकार से होता है, तो वो आपको लिखना पड़ेगा। फिर उसके डायग्राम द्वारा आपको समझाना पड़ेगा कि किस प्रकार से उसका डायग्राम होगा। तो आप इसे अच्छे से पढ़ लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपसे एक से दो क्वेश्चन आपको पांच ही पढ़ना पड़ेगा क्योंकि इसके टाइप पांच होते हैं और इन पांचों में से आपको नाम लिखकर, अ, दिया जाता है कि ट्री टोपोलॉजी समझाइए, बस टोपोलॉजी समझाइए, तो आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा, पांच ही करना पड़ेगा, उनमें से एक या दो आपसे पूछे जाते हैं। इसके बाद हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता, क्वेश्चन आता है, कम्युनिकेशन प्रोसेस क्या है, उम, प्रकार बताइए, कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन प्रोसेस किस प्रकार की जाती है, आपको इसका क्वेश्चन बताना है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आ जाता है जो कि है निम्न पर टिप्पणी दीजिए, राउटर एंड नेटवर्क गेटवे, आपको इनको समझाना है। जी आप पढ़ सकते हैं बिल्कुल, आप गूगल पे सर्च कर लें अगर आपके पास कुछ क्वेश्चंस नहीं हैं, और आप पुरानी वीडियो चेकआउट जरूर कर लें दोस्तों, उनमें मैंने आपको जो पूरे क्वेश्चन जितने भी हैं मैं पूरे क्वेश्चन बता चुकी हूँ, इनके आंसर सहित मैं आपको करवा चुकी हूँ, इनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में करवा चुकी हूँ। आप पुरानी वीडियो जाकर एक बार चेक जरूर कर लें। आप जी ना सोचें कि एक साल पुरानी है या छः महीना पुरानी है तो वो नहीं होगी, आपका सिलेबस वही रहता है, क्वेश्चन भी वही इंपॉर्टेंट रहते हैं। पाँचों यूनिट होती हैं, पाँच यूनिट में से हर एक यूनिट में आपको दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब ऐसे computer fundamental में से आपको पाँच यूनिट हैं तो दस क्वेश्चन आएंगे, हर एक यूनिट में से दो क्वेश्चन आएंगे, जिनमें से आपको पांच क्वेश्चन करना पड़ेगा। तो ज़्यादा क्वेश्चन नहीं होते इसमें भी, टॉपिक होते हैं कुछ, उनसे ही क्वेश्चन बनते हैं कि क्या होता है, कितने प्रकार होते हैं और इनको समझाइए। इसी एक ही प्रकार के क्वेश्चन होते हैं, ज़्यादा क्वेश्चन भी नहीं बनते, तो वही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, उसी तरीके से आपको लिखना है। और कुछ कोरोना के टाइम पे कुछ, अ, घर से भी हुए थे पेपर, तो उनकी मैंने आपके लिए मैं कॉपी भी लाई थी कि किस प्रकार आप लिखना लिख सकते हैं, तो वो भी आप एक बार चेक कर लें, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी उसकी, तो आप एक बार देख लें। 2020 या 21 के क्वेश्चन पेपर हैं जिसमें घर से लिख कर दिए थे, लिख कर दिए थे कॉपी, तो वो भी आप एक बार देख लें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारा यूनिट पाँच है, जो कि इंटरनल और एक्सटर्नल कमांड को समझाइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको मतलब एक बार रट लें, मतलब पढ़ लें, दो से तीन बार आप पढ़ोगे तो आपका आपका रटा हुआ हो जाएगा। तो आप इनको एक बार जरूर पढ़ लें। मैंने जो क्वेश्चन आपको बताया ना दोस्तों, इन्हें आप एक बार जरूर पढ़ लें। और अगला क्वेश्चन रहेगा जो कि सेकंड क्वेश्चन है, लिनक्स और की कमांड को समझाइए। आपको लिनक्स की कमांड को समझाना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूनिट पाँच के ये दोनों क्वेश्चन आपको रट लेना है, मतलब अच्छे से पढ़ लेना तीन से चार बार। तो चलिए यहाँ पे हमने यूनिट वाइज क्वेश्चन देखे। इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं जो कि मैंने आपको पूरे computer fundamental में से लिए हैं। अगर आप इनमें से मतलब एक ही क्वेश्चन है वो, इनमें कुछ क्वेश्चन मैंने एक्स्ट्रा ऐड किए हैं, तो चलिए देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, कंप्यूटर के इतिहास और विकास पर प्रकाश डालिए। मतलब इस प्रकार से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं और हमने जो क्वेश्चन किए हैं वो हम इसमें किस प्रकार लिख सकते हैं वो आपको मैं बता रही हूँ। तो कंप्यूटर के इतिहास और विकास पर प्रकाश डालना है, मतलब यहाँ पे आपको कंप्यूटर का इतिहास बताना है और इसके विकास पर, विकास में मतलब यहाँ पे डाल आपको इसके विकास पर प्रकाश डालना है। तो आपको कंप्यूटर क्या होता है इसमें ये लिखना है, फिर इसका इतिहास बताना है थोड़ा, और इसके विकास की पर आप क्या क्या हो सकता है, इसका फ्यूचर क्या क्या हो सकता है उस पर आपको लिखना है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन रहेगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कंप्यूटर की पीढ़ियां समझाइए, मतलब जनरेशन आपको बताना है। कंप्यूटर के प्रकार का वर्णन कीजिए। कंप्यूटर के प्रकार में हो जाएगा जैसा कि application based, size based, purpose based, तीन प्रकार के कंप्यूटर के प्रकार होते हैं और उनके अंदर भी बहुत सारे एनालॉग, डिजिटल इस प्रकार के होते हैं, तो आप इन्हें पढ़ लें। कंप्यूटर के प्रकार आप एक बार जरूर देख लें। इसके बाद आता है आपका पर्सनल कंप्यूटर किससे कहते हैं। कंप्यूटर के अंदर होता है एक पर्सनल कंप्यूटर, तो वो किससे कहते हैं उसको आप इस प्रकार क्वेश्चन पूछा जाता है। इनपुट डिवाइस से आप क्या समझते हैं, किन्हीं छह इनपुट डिवाइस को आपको समझाना है। मैंने इनपुट और आउटपुट डिवाइस आपके क्वेश्चन बताएं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप उन्हें पढ़ लें। इस प्रकार प्रीवियस क्वेश्चन हैं जी जो कि पूछे गए हैं। मैं आपको ये प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है दोस्तों, पी वाई क्यू है जो कि पूछे जा चुके हैं, वही क्वेश्चन है। तो मैं किस प्रकार क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं वो मैं आपको बताना चाहती हूँ, तो इसलिए मैं ये क्वेश्चन आपके लिए लेकर आई हूँ। आउटपुट डिवाइस क्या है उसके प्रकार समझाइए। देख देख सकते हैं आप इनपुट डिवाइस यहाँ पे पूछा गया है, इनपुट डिवाइस से आप क्या समझते हैं, किन्हीं छह इनपुट डिवाइस को समझाइए, या आउटपुट डिवाइस से डिवाइस क्या है, इनके प्रकार को समझाना है आपको। इसके बाद आता है प्रिंटर। प्रिंटर क्या है, इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर को समझाइए। आप देख सकते हैं मैंने जो क्वेश्चन आपको करवाए वही क्वेश्चन है यहाँ पे, किस प्रकार पेपर में पूछे जाते हैं, इनकी भाषा क्या होती है, इनकी लैंग्वेज क्या होती है, आप वो समझ समझें यहाँ पे। सेकेंडरी मेमोरी क्या है, विभिन्न प्रकार की सेकेंडरी मेमोरी को आपको समझाना है। प्राइमरी और सेकेंडरी मेमोरी मैंने आपको बताया था, यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे सेकेंडरी मेमोरी क्वेश्चन आ चुका है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आता है जो कि हार्ड डिस्क क्या है, हार्ड डिस्क के स्ट्रक्चर को आपको समझाना है। सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर भी कहा था मैंने आपको, वो भी क्वेश्चन हम आगे देखेंगे। यहाँ पे हार्ड डिस्क पूछा गया है, इसे आप देख लें। जो क्वेश्चन मैं यहाँ पे बताने वाली हूँ वो आपने अगर नहीं किए तो आप गूगल पे सर्च कर कर या यूट्यूब पे देख कर तो आप इन्हें एक बार जरूर पढ़ लें, इनमें से आपको पेपर में देख सकते हैं। Hardware hard sorry हार्ड डिस्क हमने नहीं पढ़ी तो आप इसे एक बार गूगल पे सर्च करके देख लें, या फिर आप यूट्यूब पर भी सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, इनके आंसर्स आप देख लें। इसके बाद रहेगा आपका सॉफ्टवेयर क्या है, सॉफ्टवेयर की आवश्यकताएं और प्रकार बताइए। सॉफ्टवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर की क्यों आवश्यकता पड़ी और इसके प्रकार क्या होते हैं, इसके टाइप्स कितने प्रकार के होते हैं, वो आपको बताना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लें, देख लेते हैं। कम, कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर क्या होता है, आपको ये समझाना है। और कंपाइलर और इंटरप्रेटर, सॉरी, इंटरप्रेटर में अंतर आपको लिखना है। इसके बाद आता है आपका नंबर सिस्टम क्या है, विभिन्न प्रकार के नंबर सिस्टम को समझाइए, नंबर सिस्टम क्या होता है, इसके कितने टाइप होते हैं, वो आपको यहाँ पे बताना है। इसके बाद रहेगा कम्युनिकेशन से आप क्या समझते हैं, इसकी प्रक्रिया और प्रकार को बताइए। देखिए बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो कि मैं आपको करवा चुकी हूँ, वही क्वेश्चन है। तो नंबर सिस्टम, कम्युनिकेशन, यहाँ सॉरी एक और क्वेश्चन रहेगा, वायरस क्या है और कंप्यूटर वायरस को किस प्रकार आपको समझाना है। कंप्यूटर वायरस को आप समझा सकते हैं। वायरस क्या है जो कि हमारे मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर में आ जाता है, तो ये कंप्यूटर वायरस आपको समझाना है किस प्रकार कंप्यूटर में एंटर करता है, हम इस किसी इसे कैसे मतलब हटा सकते हैं। इसके बाद आपको अगला क्वेश्चन आ जाएगा जो कि है ट्रांसमिशन मीडिया क्या है, समझाइए। ट्रांसमिशन मीडिया <coughs> सॉरी हम कौन सा क्वेश्चन देख रहे थे, ट्रांसमिशन मीडिया क्या है समझाइए। ट्रांसमिशन मीडिया से आपका क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं आप। इसके बाद आता है नेटवर्क क्या है और लैन नेटवर्क क्या है, इसकी विशेषता बताइए। नेटवर्क क्या है, इसकी इसके प्रकार आपसे पूछे जाते हैं। नेटवर्क क्या होता है, लैन, वैन, मैन, ये तीन प्रकार के नेटवर्क होते हैं, तो इनमें से लैन नेटवर्क आपको बताना है, उनकी विशेषताएं भी आपको बताना है। इसके बाद आ जाएगा टोपोलॉजी क्या है, टोपोलॉजी के प्रकार बताइए। इस प्रकार से क्वेश्चन आता है तो आप अपने अकॉर्डिंग देख लें कि आप दो से तीन लिख दें पूरे कंप्लीट कर कर टोपोलॉजी के प्रकार। मैंने आपको बताया था पाँच प्रकार के होते हैं, तो पाँच ही आप लिखोगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा वो, क्योंकि उसका डायग्राम दोस्तों डायग्राम भी आपको बनाना पड़ेगा टोपोलॉजी का। उसमें अगर आप बस, ट्री, कुछ भी टोपोलॉजी का कुछ भी टाइप लिख रहे हैं तो उसका डायग्राम जरूर बनाएं। अगर आप डायग्राम नहीं बनाते तो आपको उसमें बिल्कुल भी नंबर काट लिए जाएंगे। अगर आप डायग्राम बनाते हो, बहुत सारे बच्चे नहीं बनाते, अगर आप डायग्राम बनाओगे तो वो अच्छा लगेगा, उसमें ज़्यादा आपका पेज भी ज़्यादा भरा होगा और वो देखने में भी समझ में भी आएगा, तो उसमें आपको नंबर भी अच्छे से मिलेंगे। तो आप इसका इसके वीडियो ज़रूर देख लें। पुरानी वीडियो मैंने इसके बताए हैं, इसके डायग्राम बताए मैंने हर एक के, तो मैं आपको वो वीडियो देखूँगी, मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूँगी, नहीं आपको डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। और जी मैंने कुछ क्वेश्चन बताए, आप देख सकते हैं यहाँ पे सत्रह क्वेश्चन हैं जो कि मैंने आपको बताए हैं, और इन्हीं सत्रह क्वेश्चन में से ये क्वेश्चन आपको रिपीट हुए हैं। मैंने ये क्वेश्चन यूनिट वाइज भी बताए हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, डीसी एंड पीजीडीसी दोनों स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो आप ये जरूर कर लें और आप इन सत्रह क्वेश्चन को एक बार रीड जरूर कर लें। इनमें से एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है, पूरे क्वेश्चन आप एक बार जरूर पढ़ लें। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो थी, आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर करें। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे computer fundamental में, अब एक भी क्वेश्चन इनसे बाहर जाने वाला नहीं है अगर आप इन 17 से 18 क्वेश्चन को आप कंप्लीट कर लेते हैं तो। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके लिए बहुत ही मेहनत से क्वेश्चन मैंने इकट्ठे किए हैं और लिखे हैं इसे, इनमें से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने कवर किए हैं। प्रीवियस क्वेश्चन भी मैंने ध्यान में रखे हैं जो कि पहले पूछे गए हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मैंने ध्यान में रखे हैं और ज़्यादा क्वेश्चन ना हो आपके लिए क्योंकि आपका 26 को paper है तो बहुत ही, उम, सिलेक्टेड क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आई थी। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।